दोस्तों, Realme का 9 प्रो डिवाइस लॉन्च हो चुका है और ऐसे में Realme के 3 Pro डिवाइस में अपडेट आ रही है, इससे बढ़िया बात और क्या हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, Realme 3 Pro में एक बार फिर से एक नई अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और आज के इस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे कि कौन सी अपडेट है, कितनी एमबी की साइज़ है, क्या चेंज लॉग है और कौन-कौन से वर्जन है अपडेट के। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप Realme 3 Pro के यूज़र हैं तो आपको मिलेगी एक नई अपडेट। अपडेट की बात करें तो बड़ी अपडेट है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि 4-5 महीने पहले stableupdate इस डिवाइस को मिली है android 11 की, और ऐसे में अब जो है एक बड़ी अपडेट का रिलीज होना कहीं ना कहीं एक बहुत ही बड़ी बात है। तो देख लेते हैं कि क्या कुछ है। देखिए साइज़ की बात यहाँ पे अगर हम बात करें ना तो एक दशमलव तीन एक जी बी यानी तेरह सौ एम बी की अपडेट है। और यहाँ पर फर्मवेयर रिलीज डेट की बात करें तो 15 मार्च की है, लेकिन अपडेट जो है थोड़ी डिले रोल आउट की गई है। और यहाँ पे साइज़ की बात कर लेते हैं तो तेरह सौ एम बी की, और वर्जन की बात कर ले तो एफ ज़ीरो सिक्स है। अभी चेंज लॉग की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर चेंज लॉग में कुछ नहीं लिखा गया है, बस आपके डिवाइस के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है, कुछ बग्स को फिक्स किया गया है और डिवाइस पहले से ज़्यादा स्टेबल हो जाएगी इस अपडेट के बाद, ऐसा Realme बता रही है। अब तेरह सौ एम बी की अपडेट है, पूरा फर्मवेयर को चेंज किया गया होगा चूँकि मेजर अपडेट है ये, तो ऐसे में आपके डिवाइस के परफॉर्मेंस पर डेफिनेटली फ़र्क दिखने वाला है, साफ दिखेगा आपको फ़र्क, क्योंकि यहाँ पर बड़ी अपडेट है, सिर्फ सिक्योरिटी पैच नहीं है। मार्च के सिक्योरिटी पैच तो इंटीग्रेट किए ही गए होंगे और साथ ही साथ आपके पूरे डिवाइस के फर्मवेयर को एक बार जो है फ्रेश कर दिया है, तो परफॉर्मेंस पहले से बेहतर मिलने की उम्मीद है। तो अगर आप Realme 3 Pro के यूज़र हैं तो F zero six update version मिली है तो बताइएगा कि अब परफॉर्मेंस डिवाइस का कैसा है, और अगर नहीं मिली है तो एक से दो दिन में यह अपडेट आपके डिवाइस तक होगी। तेरह सौ एम बी डाटा आप बचा के रखिएगा अपने डिवाइस को अपडेट करने के लिए। तो ये थे Realme 3 Pro को मिलने वाली एक मेजर अपडेट्स की जानकारी काफ़ी लंबे समय के इंतज़ार के बाद। उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आई होगी आपको, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं किसी नई वीडियो में। दीजिए इजाज़त, थैंक यू.